Good morning everyone. Student, this is your second lecture of a chapter 5, our organ system. Okay, ये आपका क्लास थर्ड साइंस का चैप्टर फिफ्थ है, ये आपका सेकंड लेक्चर है आवर ऑर्गन सिस्टम का। ओके, चलिए today we are going to study about the nervous system. हम लोग किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? नर्वस सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहला चीज़ यहाँ पर बनता है, ये नर्व्स है क्या? ठीक है, तो अगर आप अपने बॉडी के पार्ट्स को अगर देखिएगा, हैंड्स में देखिएगा, तो आपके हाथों में क्या दिखेगा? You are seeing that there is a some tube like structure. Tube का मतलब क्या बेटा? सम पाइप लाइक स्ट्रक्चर। आपको पाइप की तरह कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा है। वो पाइप लाइक जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है वो क्या है? वो आपके नर्व्स है, जिसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? नस बोलते हैं। Let us start. The nervous system consist of a brain, the spinal cord and the nerves. देखिए हमारे जो नर्वस सिस्टम होते हैं, बेसिकली नर्वस सिस्टम के अंदर में क्या क्या होता है? ब्रेन होता है जो कि दिमाग, spinal cord and the nerves. अब एक एक करके समझाते हैं आपको। देखिए this is our part of a brain. ये आपका क्या है? This is the part of a brain. अब देखिए यहाँ पर एक लंबा जैसा ये आ रहा ना, ये लंबे जैसा, ये किससे जुड़ा है? It is connected with the brain, it is connected with the brain. ये आपके ब्रेन के साथ जुड़ा हुआ है। तो ये जो लंबा जैसा दिख रहा है ये क्या है? This is your spinal cord, this is your spinal cords. Okay, now let us see. देखिए यहाँ पर बहुत सारे ट्यूब लाइक ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर दिख रहे हैं। ये सारे हैंड्स में भी, पूरे सारे बॉडी में इसी तरह से स्ट्रक्चर है जो ट्यूब लाइक। ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स क्या है? All this tube like structures are a nerves. ये पाइप की तरह हमारे नर्व्स है। ठीक है, फंक्शन, इसका क्रिया देखते हैं। The nervous system control the body. जो नर्वस सिस्टम होता है ये क्या करता है? इट कंट्रोल आवर बॉडी. ये हमारे शरीर को जो कि नियंत्रित करते हैं। It help us to think, speak and remember. ये हमारा मदद करते हैं। किस चीज़ में मदद करते हैं? It help us to think. ये थिंक का मतलब क्या होता है? सोचने में। स्पीक, स्पीक मतलब बोलने में, एंड रिमेंबर मतलब क्या होता है? टू मेमोराइज इट, कुछ याद रखने में। तो ये किसका काम है? It helps the, it is the working of a nervous system. Okay, it also help us to learn. ये हमारा क्या करता है? याद करने में भी मदद करते हैं। क्या करता है बेटा मदद ये सब? ये नर्वस सिस्टम का वर्क है। क्या क्या वर्क है? Nervous system help us to think. हमें सोचने का क्षमता किसके कारण डेवलप्ड होता है? Due to a nervous system. अगर कोई बोले कि हम कुछ भी बोलना चाहते हैं तो हम किसके कारण बोल रहे हैं? हम बोल रहे हैं due to a nervous system. हमें क्या बोलना है, ये कहाँ से अप्रोच आता है? ये थिंकिंग हमारा नर्वस सिस्टम से मिलता है। रिमेंबर टू लर्न, कोई भी चीज़ आप पढ़ते हैं उसे मेमोरी में याद हो जाता है, ये किसके कारण? Due to a nervous system. Okay, Our skeleton is made up of, check your progress देखते हैं बेटा। Our skeletal system is made up of 206 and 306 bone. अब यहाँ पर सबसे अच्छी बात समझना है, जो हमारा स्केलेटल सिस्टम बना हुआ है किससे, हड्डियों से बना हुआ है, और इसमें टोटल बोन्स कितने होते हैं, 206। अब देखिए ये दोनों में डिफरेंस है, 206 एंड 306 का मतलब क्या होता है। अगर बोला जाए कि number of bones in adult, मतलब क्या होगा, एक वयस्क आदमी में, एक जो बड़ा आदमी होता है उसमें बोन्स कितने होते हैं, 206 होते हैं। ओके, उसके बाद अगर बोले कि 306 बोन्स किस में होता है, हमारे बेबीज में होते हैं, इन्फेंट बेबी, इन्फेंट बेबी समझते हैं छोटे बच्चों में, किसमें, छोटे बच्चों में 306 बोन्स होते हैं। तो बाकी बोन्स कहाँ चले जाते हैं, 100 जब बड़े होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, देखिए इस तरह से जो छोटे छोटे बोन्स होते हैं, ये, ये बोन्स क्या होंगे, मिलकर एक बोन बन जाते हैं। तो इस तरह से बहुत सारे बोन्स क्या होते हैं, मिलते हैं और सिंगल बोन्स हमारा बन जाता है। और यही रीजन होता है कि एडल्ट होने पर बोन्स का संख्या क्या हो जाता है हमारा, 206 हो जाता है। जब बच्चे जब छोटे जन्म लेते हैं, नवजात शिशु रहते हैं, तो उनके बोन्स कितने होते हैं, there are 306 bones in a body of a infant baby. Okay, there are more than 600 muscles and joint in our body. हमारे बॉडी में 600 करीबन कितने, 600 मसल्स होते हैं and joint in our body, और हमारे बॉडी में ज्वाइंट्स होते हैं। Okay, the air water is taken to the lungs through the wind pipe. देखिए जो एयर वाटर हमारा बॉडी के अंदर लिया जाता है, ये किसके कारण हमारा बॉडी के अंदर जाता है, it is due to all, it is due to a taken by a lungs through the wind pipe. हमारे लंग्स तक लिया जाता है, लेकर जाया जाता है किससे, विंड पाइप। अब देखिए विंड पाइप कहाँ होता है, अगर हम बात बोले कि विंड पाइप कहाँ है, देखिए हम आपको फिगर में दिखाते हैं। देखिए ये आपका पीछे की पार्ट है, अगर आगे में देखेंगे तो हमारे पास जो गर्दन है आपका नेक बेक था, उसी नेक्स में बना हुआ क्या रहता है हमारा विंड पाइप। आप अपने नेक्स्ट पे हाथ लेकर जाइएगा तो आपको फील होगा क्या कि हाँ एक पाइप की तरह कुछ राउंड है, वो पाइप क्या होता है, ये विंड पाइप होते हैं। ओके, चलिए fourth one, the breaking down of a food is called excretion और अ डाइजेशन। जो हमारे भोजन होते हैं उस भोजन का ब्रेकडाउन, ब्रेकडाउन का मतलब क्या होगा, टूटना। जो टूटना होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, it is known as a digestion, it is known as a digestion. उसे हम लोग पाचन शक्ति बोलते हैं, पाचन तंत्र भी बोला जाता है। डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर में ये सारी चीज होते हैं। The skeletal system is made up of a framework of a bones and a muscle. जो स्केलेटल सिस्टम है हमारा किस चीज़ का बना हुआ है, it is made up of a bones and a muscles. ये हमारे हड्डियों से और मसल्स मीन्स मांसपेशियों से बना हुआ है। ओके बेटा, चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। Our next topic is what, circulatory system. Circulatory system, circulatory system का मतलब क्या होता है, रक्त परिसंचरण हमारा तंत्र, ठीक है। तो रक्त परिसंचरण, जैसे हम नाम हिंदी में बोल रहे हैं रक्त, रक्त का मतलब क्या हो गया, खून, ठीक है। और सर्कुलेटरी मतलब क्या हो गया सर्कुलेटरी सिस्टम में कि खून जो होते हैं हमारे ब्लड्स जो होते हैं, इनका ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है, पूरे बॉडी में ट्रांसफर कैसे होता है, इस तरह से।
ओके स्टूडेंट, तो हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम में थे ना, तो सर्कुलेटरी सिस्टम में हम लोग क्या देख रहे हैं कि the circulatory system is made up of a heart. ये किसका बना होता है? It is made up of a heart होते हैं इनके अंदर blood vessels and the blood. अब देखिए ये सर्कुलेटरी सिस्टम बनाने वाला सबसे मेन पार्ट क्या है? हार्ट है। हमारा क्या है? हार्ट है। देखिए this is the figure of a heart, ये हमारे हार्ट के फिगर है। दूसरा क्या होते हैं? ब्लड वेसल, दूसरा blood vessel and a blood. अब देखिए ये ब्लड वेसल्स जो कि हमारे यहाँ पर फिगर में दिखाया गया है, देखिए ये बहुत सारे ब्लड वेसल्स है। Now and the blood, blood तो जानते ही है खून। हार्ट का काम क्या है? The heart pump the blood. जो ये हार्ट है हमारा, ये क्या करता है? It pumps the blood. हमारे बॉडी के अंदर जो खून होता है इसको ये क्या करता है? पंप करता है। पंपिंग का मतलब जानते हैं क्या होता है बेटा? पंपिंग का मतलब होता है it work like का मोटर ऑफ अ वाटर। जैसे हमारे एक घर में चापाकल है ना, चापाकल में आप हैंडल से चलाते हैं तो क्या होता है? बाहर पानी आती है। Similarly our heart is also pumping a blood. ये क्या करता है? खून को पंप करता, प्रेशर देता है। Now blood vessels carry a blood to all part of our body. ये जो ब्लड वेसल्स होता है क्या करता है? It carry the blood, ये खून को लेकर जाता कहाँ? To all part of our body. हमारे बॉडी के सारे हिस्से तक ये खून को ट्रांसपोर्ट करके पहुंचाता है। ये किसका काम है? It is the work of a blood vessel. ध्यान से रखिएगा, हमारे खून को बॉडी के चारों तरफ पार्ट्स में कौन पहुंचाता है? Blood vessel. और हार्ट क्या करता है? हार्ट हमारे ब्लड को पंप करता है। ओके, चलिए फंक्शन देखते हैं। The circulatory systems move the blood around the body. In circulatory system what will be happen? It circulates the blood around the body. ये हमारे बॉडी के चारों तरफ ब्लड को क्या करता है? सर्कुलेट करता है, मीन्स what? पहुंचाता है। Blood carries a important things such as a digested food and oxygen to the different part of our body. अब देखिए इस ब्लड में होता क्या, जो ब्लड होता है इसके अंदर क्या होता है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है एंड डाइजेस्टेड फूड। अब देखिए हम लोग भोजन लेते हैं ना बेटा, भोजन लेते हैं तो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन वहां जाता है, वो डाइजेस्ट होता है। डाइजेस्ट होने के बाद it is mix with the blood, ये हमारे खून के साथ क्या हो जाते हैं, मिल जाते हैं। और जब खून के साथ मिल जाते हैं then this blood is transported to the all the parts of our body. हमारे बॉडी के सारे हिस्सों तक ये ट्रांसपोर्ट होता है। और उसके बाद जब ये ट्रांसपोर्ट होता है तो हमारे बॉडी के पार्ट्स को क्या मिलता है, we are getting a energy, हमें ऊर्जा मिल पाती है। It also circulate around the body and collect the carbon dioxide and other waste from all organs. अब देखिए ये सर्कुलेटरी सिस्टम में और एक काम होता है क्या, it circulate around all the body parts. ये हमारे बॉडी के चारों तरफ हिस्सा में क्या होता है, ब्लड जो कि है मूव करता है and collect the carbon dioxide, और कार्बन डाइऑक्साइड को भी हमारा क्या करता है, कलेक्ट करता है, इकट्ठा करता है। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड इकट्ठा का मतलब क्या, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इसको बोला जाता है। It means what, कि वो जो खून है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिला हुआ है, जिसको हमारे पास लंग्स में फिर से आता है और वहां से क्या होता है कि फिर से हमारा एक्सहेलेशन के थ्रू, जो नाक से हम लोग बाहर हवा देते हैं ना, वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाता है बाहर। Okay, and other waste from all organ, और हमारे सारे ऑर्गेन से जो कि इसी तरह से वेस्टेज को it is collected by our circulatory system. Okay, चलिए let us see the next topic, excretory and the reproductive system. Excretory system में क्या होता है, जब वेस्ट प्रोडक्ट जो हमारे बॉडी में होता है, it is out from the body. The excretory system help us to remove the waste such as, हमारे बॉडी से क्या किया जाता है, रिमूव किया जाता है, किसको, वेस्ट को, सच एज स्वेट, स्वेट मतलब पसीना, यूरिन फ्रॉम आवर बॉडी। तो देखिए हमारे बॉडी में जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है यूरिन से बाहर होता है, स्वेट से बाहर हो जाते हैं। Kidney, skin and the lungs are a part of a excretory system. ये हमारे पार्ट्स क्या है बॉडी के जो एक्सक्रेटरी सिस्टम जो कि प्रोड्यूस करते हैं, लाइक अ किडनी, स्किन। देखिए एक एक करके आपको समझाते हैं। किडनी हमारा क्या करता है बेटा, जो वेस्ट हमारे बॉडी से प्रोडक्ट होते हैं वहाँ से वाटर के फॉर्म में आता है और यूरिन के फॉर्म से बाहर वो फिल्टर करके बाहर कर देता है। ओके, स्किन, हमारी जो स्किन से होते हैं, स्किन से क्या होता है, स्वेट बाहर होता है। Sweat, what is the meaning of sweat? Sweat मतलब पसीना, हमारे स्किन से पसीना बाहर हो जाते हैं। एंड लंग्स, लंग्स क्या करता है, हमारा डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होता है वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड जो वेस्ट प्रोडक्ट में हमारे बॉडी से होता है वो रिलीज हो जाता है। तो ये एक्सक्रेटरी सिस्टम के तीन पार्ट है, कौन कौन सा एक बार फिर से रिमाइंड कराते हैं। Kidney, skin and the lungs are the part of the excretory system. Okay, ये याद रखना होगा। The kidney help us to remove a urine. देखिए किडनी हमारे यूरिन रिमूव करने में, the skin help us to remove a sweat, हमारे पसीना जो कि रिमूव किससे हो रहा है, by the help of a skin. And the lungs help us to remove the waste gases from the body. Lungs से हमारा क्या हो गया, वेस्ट गैसेस को बाहर किया जाता है। ओके, चलिए इसके बाद हम लोग रिप्रोडक्टिव के बारे में पढ़ लेते हैं। The reproductive system help the human to produce a baby. जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है, प्रजनन क्षमता इसी से होता है। तो यहाँ से हमारा क्या होता है, human beings are producer new babies of a same type, अपने तरह के एक नए नवजात शिशु को जन्म दे पाते हैं। Male and female have the different organ that help in a reproduction. जो हमारे मेल होते हैं, फीमेल होते हैं, इन दोनों का अलग-अलग जो कि है डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं, किस लिए, फॉर अ रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन करने के लिए अलग-अलग जो कि हमारे ऑर्गन सिस्टम होते हैं। गुड टू नो देखते हैं बेटा। Our kidney measures about 4.5 inches in a length. हमारे जो किडनी होते हैं, ठीक है, किडनी का शेप जानते कैसे होता है, ये हमारे बीन्स की शेप की तरह इस तरह से किडनी होता है, ठीक है। तो इसका जो लेंथ होता है किडनी का कितना होता है, 4.5 इंच, 4.5 इंच के बराबर होता है। ओके, चलिए दूसरा देखते हैं, good to know. Throughout the day the kidney filter and produce around 1000 to 200 millilitre of a urine. हमारे किडनी से पूरे दिन में कितना, 1000 से 2000 मिलीलीटर, 1000 से 2000 मिलीलीटर जो कि क्या होता है हमारा यूरिन जो कि प्रोड्यूस होते हैं। ओके, नाउ थर्ड वन देखिए, the strongest muscle in the body is the human tongues. हमारे बॉडी के अंदर में सबसे मजबूत जो मसल्स होते हैं, मांसपेशियां, वो क्या होता है, ह्यूमन टंग, जो इंसान है उसके जीभ होते हैं।
Now the hardest bone in the body is the jaw bone. जो हमारे बॉडी, अगर पूछा जाए कि आपके शरीर में सबसे हार्डेस्ट बोन कौन सा है, तो वो जॉ बोन है। क्या है? जॉ बोन। जॉ बोन जानते हैं क्या होता है बेटा? जबड़ा, दांत के पास जो हमारे होते हैं ना, इसे हम लोग जॉ बोन बोलते हैं। ओके, चलिए, तो ये आपका चैप्टर था। इसके बाद हम लोग कुछ देख लेते हैं objective type question. Okay, let us see. First क्या है? Circle the correct answer. You have to circle the correct answer. पहला क्या है? It forms the building blocks of our body. हमारे बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ our body को ये बनाता है। तो देखिए यहाँ पर क्या बोला, organs, systems, cells and the tissues. तो हमारा कौन बनाता है बिल्डिंग ब्लॉक्स को? Cells forms the building blocks of our body. तो यहाँ पर क्या करना है, सेल्स को ऐसे इंसर्कल कर देना है। These are attach to a bones. Bones के साथ हमारा वो जुड़ा रहता है। कौन सा? Muscles, nerve, skeleton, cells. अब देखिए मसल्स तो जुड़ा रहता है बेटा, नर्व्स नहीं जुड़ते हैं, स्केलेटन नहीं। तो हमारा क्या हो गया? Muscles. Muscles are attach to the bones. हमारे मांसपेशियां क्या होते हैं? हड्डियों के साथ जुड़े होते हैं। It is an important part of a circulatory system. अब देखिए हमारे पास इसमें से पूछा सर्कुलेटरी सिस्टम का एक मुख्य भाग इसमें से है कौन सा? बोन नहीं, ब्रेन ये भी नहीं होता, लंग्स नहीं, अभी पढ़े क्या है? हार्ट। तो हमारा क्या हो जाएगा? हार्ट को सर्कल कर लेना है। This systems give the shape of a body. ये जो सिस्टम है हमारे बॉडी को क्या करता है? शेप देता, आकार देता है। तो सबसे पहले ही पढ़े थे क्या? Skeletal system give the shape of our body. तो स्केलेटल को हमें इंसर्कल कर देना है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर वन का सोल्यूशन है, आप लोग बुक पे सॉल्व कर लीजिए। ओके, चलिए let us see the question number two. Give two example each of the following. पहला क्या बोला है? Organs of a excretory system. अभी पढ़ा रहे थे ऑर्गेन्स ऑफ एक्सक्रेटरी सिस्टम का आपको एग्जाम्पल देना है दो ठो। तो देखिए पहला एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं क्या? किडनी, जिससे क्या हमारा बाहर हो रहा था बेटा? यूरिन। ठीक है, एंड दूसरा एग्जाम्पल क्या रख लेते हैं? दूसरा एग्जाम्पल रख लेते हैं स्किन, जो हमारा स्वेट्स, पसीना को बाहर कर रहे थे। तो ये पहला हो गया। देखिए B one, organs of respiratory system, जो हमारा श्वास लेने में, तो देखिए सबसे पहला क्या होगा? नोज, नोज से ही इनहेल करते हैं। दूसरा लिख लेते हैं क्या? ये लंग्स हो जाता है। Third one, organs of a digestive system. Digestive system का ऑर्गेन्स हमारा क्या हो गया? माउथ, खाना खाते हैं वहां से हमारा हो जाता है स्टार्ट डाइजेस्ट होना। दूसरा स्टोमक, क्या हो गया? स्टोमक। तो ये आप लोग बुक में फिलअप कीजिएगा। ओके, चलिए इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं fill in the blanks. Fill in the blanks with the correct word. पहला क्या बोला गया? The dash control the body. Option में देखिए क्या दिया हुआ, हार्ट और ब्रेन। हमारे बॉडी को कौन ऐसा जो कि है इन दोनों में से जो कंट्रोल करता है? तो हमारे बॉडी को कौन कंट्रोल करता है बेटा? अभी पढ़ाए थे ना, brain control the body of a part. तो यहाँ पर क्या भरिएगा, यहाँ पर फिलअप कर लीजिएगा ब्रेन। ओके, चलिए तो यहाँ पर ब्रेन फिलअप हो गया। दूसरा पढ़ते हैं, देखिए the dash carry a blood to all our body parts. हमारे बॉडी पार्ट्स में चारों तरफ जो कि है खून को कौन लेकर जाता था, अभी पढ़ाए थे बेटा, क्या है, ब्लड वेसल। तो यहाँ पर ब्लड वेसल लिख लेना है, ठीक है। हम अभी टिक लगा देते हैं, आप लोग फिल इन द ब्लैंक्स के जगह पर फिलअप कीजिएगा। Air is taken to the lungs through the, अब देखिए एयर हमारा किसके द्वारा लंग्स के पहुंचाता है, कौन लेकर जाता है, तो ये किसका वर्किंग है, it is the working of a wind pipe. तो यहाँ पर क्या लिखिएगा आप, विंड पाइप लिखिएगा, ठीक है ना। हम देखिए बेटा जगह नहीं होने के कारण नहीं लिख रहे, टिक लिखा दे रहे, ठीक है, मगर आप लोग लिखिएगा। ये क्या हो गया, wind pipe. Okay, now D one, the breaking down of a food in our body is called the dash of a food. अब देखिए जो हमारे फूड जो टूट जाते हैं तो वहां से क्या हो जाता है, हाँ डाइजेशन हो जाता है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, डाइजेशन। तो देखिए यहाँ टिक लगा दिए डाइजेशन, यहाँ पर आप लोग डाइजेशन फिलअप कर लीजिएगा। The dash system give the shape and support our body. हमारे बॉडी को शेप आकार देता है, सपोर्ट देता है, कौन सा सिस्टम, स्केलेटल सिस्टम। तो यहाँ पर क्या फिलअप कीजिएगा, स्केलेटल फिलअप कर लीजिएगा, फिलअप। ओके, चलिए इसके बाद आगे नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, राइट ट्रू और फॉल्स फॉर द स्टेटमेंट. जो स्टेटमेंट है यहाँ पर ट्रू और फॉल्स आपको बताना है। The circulatory system is made up of a brain, spinal cords and the nerve. जो सर्कुलेटरी सिस्टम हमारा होता है वो किससे बना हुआ है, ब्रेन से, स्पाइनल कॉर्ड से, नर्व से नहीं, ये तो अभी नर्वस सिस्टम में पढ़े थे, तो ये क्या हो गया, ये फॉल्स हो गया, ठीक है। नाउ सेकंड पढ़ते हैं, the nervous system, the nervous system help to break down the food we eat. जो हम लोग भोजन खाते हैं ये क्या करता है, उसको ब्रेक डाउन करता है। क्या ये सही है? नर्वस सिस्टम तो नहीं करता ब्रेक डाउन फूड को ना, तो हमारा ये क्या हो गया, ये भी फॉल्स है, यहाँ पर फॉल्स। आप लोग कंप्लीट लिखिएगा, हम एफ लिख रहे हैं बेटा, एफ ए एल एस सी करके ऐसे। The place where two or more bones are joined together are called a joint. जहाँ दो या दो से ज़्यादा हड्डियाँ जोड़ते हैं उसको ज्वाइंट बोलते हैं। यस it is true, तो यहाँ पर सही बात है तो ट्रू लिख देते हैं। The muscular system is made up of a bones. जो मस्कुलर सिस्टम हमारा होता है made up of a bones, नहीं, वो तो स्केलेटल सिस्टम बोन्स का बना होता है। Muscular system is made up of a muscle, तो यहाँ पर क्या हो गया, ये गलत है, तो यहाँ पर फॉल्स लिख लेना होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद क्या है। नेक्स्ट है अनस्क्रैम्बल दी वर्ड। पहला दिया हुआ देखिए A N O R G S, इसको अगर हम लोग अरेंज करके बनाएंगे तो ये क्या बनेगा, ये हमारा ए में क्या बन जाएगा, organs, O R G A N S, organs. B one, V E S N E R. अब देखिए बी वन, इसको, इसको अरेंज करेंगे तो क्या बन रहा है, ये आपका नर्व्स बन रहा है, क्या, nerves, N E R, N E R V E S nerves. Now C one देखिए, O M O T H, इसको अगर अरेंज करेंगे तो क्या बनेगा? Mouth, M O U T H, mouth. Okay, ये आपका माउथ बन जाएगा। डी वन क्या है, इसको अरेंज करते हैं तो क्या बनता है? देखिए एच ई ए आर टी, ये क्या बन जाएगा? ये आपका हार्ट बन जाएगा। ओके, चलिए बेटा, ये आपका क्या था, सारा ऑब्जेक्टिव टाइप था। आज के क्लास को हम यहीं पर एंड करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्वेश्चन आंसर देखेंगे चैप्टर फिफ्थ का आवर ऑर्गन सिस्टम को। ओके, तो आज के क्लास को एंड करते हैं। Thank you everyone.